अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोगों के साथ Custard apple cream यानी सीताफल क्रीम की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो कि मेरे शौहर ने बनाई है और इसका टेस्ट तो काबिल तारीफ़ था। आप एक बार ट्राई ज़रूर करें और इसे ज़रूर से ज़रूर बनाएं। रेसिपी पसंद आती है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए सीताफल क्रीम बनाना शुरू करते हैं। तो चूँकि मेरे हस्बैंड बना रहे हैं फ़र्स्ट टाइम कोई रेसिपी, मैं उनकी यूट्यूब पर डाल रही हूँ। तो उन्होंने जो है ये दो किलो सीताफल लिया है और इस तरह से सारा का सारा जो पल्प है हमें छन्नी में निकाल लेना है। तो ये चम्मच की मदद से पूरा का पूरा पल्प निकाल लिया है। और अब जो है अगर आपको विस्क जमता है तो विस्क की मदद से इसे प्रेस करते हुए इसका पल्प निकाल लें। इससे बहुत टाइम लग रहा था। तो फिर ये जो मैशर है इसकी मदद से इस तरह से प्रेस करना है। तो ये देखिए बीज अलग होती जाती थी और पल्प अलग, तो सारी बीजें इसमें से निकाल लेनी है। तो अभी ये सारा का सारा पल्प आप देख सकते हैं निकल चुका है अंदर का और ये सारी बीज हम लोगों ने अलग कर ली है। तो इसमें तो इस प्रोसेस में थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन सब्र का फल बहुत मीठा होता है, तो इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा था।
सो फाइनली हमें ये Custard apple का सारा पल्प मिल गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे फ्रेश क्रीम। यहाँ पर ये 250 फिफ्टी एम एल के दो बॉक्स हैं, तो 500 एम एल हमें इसमें फ्रेश क्रीम डालना है। जिस तरह से Haji Ali में अगर किसी ने खाया है तो बिल्कुल वही टेस्ट आपको घर में मिलेगा, ज़रा भी कोई भी कमी नहीं होगी। इतना लाजवाब जो है इसका टेस्ट है सीताफल क्रीम का। तो ये दोनों बॉक्सेस हमने डाल दिए हैं और साथ ही इसमें डालेंगे अब मिल्क मेड।
तो ये मिल्क मेड का छोटा सा कैन है जो कि 200 ग्राम का है, तो हम दो कैन डालेंगे यानी 400 ग्राम ऐड करेंगे इसमें।
और अगर आप मिल्क मेड नहीं डालना चाहते हैं तो आप जो है यहाँ पर शक्कर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मिल्क मेड से टेस्ट इसका और ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो ये 400 ग्राम मिल्क मेड, 500 ml fresh cream और दो किलो सीताफल में इतना ऐसा पड़ेगा। अब ये सारा डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से दो से तीन मिनट तक हमें मिक्स कर लेना है। कम से कम दो मिनट तक आप इसे अच्छे से मिक्स कर लें इस तरह से। और अब जो है हमारा ये Custard apple cream, सीताफल क्रीम या डेजर्ट जो भी आप बोल लें, बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। लेकिन जब ये ठंडा होगा तो इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा लगेगा। और आप इसकी आइसक्रीम भी बना सकते हैं। आइसक्रीम मोल्ड में इसे डालकर फ्रीज़ कर दें तो बच्चे बहुत शौक़ से खाएंगे। खैर ये हमने अच्छे तरीके से मिला लिया है और अभी बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो मिक्स करने के बाद हम इसे जो है फ्रिज में रख देंगे एक से दो घंटे के लिए, ताकि बिल्कुल अच्छी तरीके से चिल हो जाए। तो डेढ़ से दो घंटा फ्रिज में रखने के बाद अभी बिल्कुल अच्छी तरीके से रेडी हो चुकी है, खाने के लिए ठंडी हो चुकी है। तो अब हम इसे सर्व कर लेते हैं।
तो ये प्याली में मैंने सर्व कर लिया है। आपको जो मेथड, जो रेसिपी बताई गई है, आप बिल्कुल उसी तरीके से Custard apple cream बनाएं। बिल्कुल Haji Ali में बैठ के जो हम लोग Custard apple cream खाते हैं वैसा ही टेस्ट होगा, ज़रा भी टेस्ट में कोई कमी नहीं आएगी। I am definitely sure about this कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो इन्जॉय करें इस रेसिपी को, और रेसिपी पसंद आती है तो सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।